पत्रकारिता राश्र निर्माड का चौथा अस्तंब है और समाज का दरपड़ भी है आदिकाल से ही पत्रकारिता मानो समाज का अभिन अंग है इस उचाई को प्राप्ट करने के लिए मीडिया ने एक लंबी यात्रा तैय की है 12 फर्वरी से इनोईडा के स्थीत मारवा स्टूडियो में तीन दिवसी ये बारहवे ग्लोबल फेस्टिबल ऑफ करने दिर्जम कारे करेम के सांदार सुरुआत हुई फेस्टिबल के पहले दिन के पहले सत्रे में The Contribution of Journalism in Sustainable Development बिसे पर चर्चा की गई भारतिय संस्कृती के अनुसा आर्थवी प्रजवलन और गडिश पन्ना के सांद कारे करेम के सुरुआत की गई कारे करेम में डॉक्टर संदीफ मारवा, प्रेसिडेंट ICMEI, चांसलर AFT University of Media and Arts, दिलाह लुसियन, फाया एफ मिल्यूमुनो, डॉक्टर अली अचोय, अबुजाजर, चुमित चौधरी, जस्प्रित कौर, रंजना सिंग राठोर, दिपक सिंगल मौजूद रहे कारे करे में उपस्त सभी अतितिगर को पुस्प गुच भेट कर उनका स्वागत किया गया डॉक्टर संदीफ मारवा ने उपस्त सभी लोगों का सुप्रिया अदा किया और कहा 12 जन्वरी को अंतर राश्रिय पत्रकारिता दिवस की रूप में मनाया जाता है मीडिया कम्यूनिकेशन का एक माध्यम है जो इन्फोर्मेशन को जनता तक ब्रॉटकास्ट करता है पत्रकार का काम है जन्हित में महत्यवपून जन्नाई जनकारी को उजागर करना और उस जनकारी को एक संदर्व में रखना वहां मौझूदा अतिथी गंड ने जनलिजम पर अपने अपनी विचारों को साजा किया और इंटरनेशनल डे ओफ जनलिजम का पोस्टर रिलेज किया साथ ही बॉंबे टूप बैंक कॉंग पुस्तक का बिमोचन भी किया इसी दोरान कारिक्रम में आये अतिथियों को उनके देश के क्विजिन भी चखाए गए साथ ही अतिथियों ने स्कूल ओफ होस्पिटालिटी और टूडिजम स्टूडेंट्स की प्रसंसा की कारिक्रम के दुसरी हॉल में डॉक्टर अली अच्चोय अंबैस्टर और अलजीरिया मोजूद रहे जिसमें मैक फेटे फिल्म की स्क्रीनिंग की गई इसी दोरान डॉक्टर संदीप मारवा दोरा डॉक्र अली अच्चोय को फिल्म ओफ डोकोमेंट्री के लिए और अफ डिस्टिनिक्सन देकर सम्मानित किया गया बता दे कि परदरश्णी हॉल में एफटी स्कूल आफ इस्टील फोटोग्राफी की एस्टुडेंट द्वारा इस्टील फोटोग्राफी की परदरश्णी लगी थी परदशनी लगी थी। सभी अतिथी गड़ ने स्टुडेंट्स के स्टील फोटोग्राफी को जम कर तारिफ की। सभी अतिथी गड़ को डॉक्टर संदीप मारवाह द्वारा फैस्टिवल मुमेंटों देकर सामानित किया गया। इस नहीं डड़़ आफ जर्वाड आफरेंट इस फिर्व इन स्टील तर सिफड्स व्रोट प्रिव जरोट जाओ हैं टिए घूड़ बारी व्राफुट ने का तॉन मुमेंट पीज़ झाल टून डूराइब पीज़ प्रेवी इसे और नव मुमेंटों बॉर्ण तो कि कर दो खेल बार भी फिसलिफ टोन प्रिव्तार प्रव कर दोलनियाश और मिस्तर वारीफ भी इंडेव एंगाश बड़कोंट खर्टिब्टा है it's our pleasure to that Palestine films will be part of this festival. We are looking for we are looking very important to this festival always to be part of this these days also we can remembering and recall our journalist in Palestine which we are lost in Gaza more than 124 journalists में हैंने बस्ते हैं कि आप अप्राव स्वेटा करने झाल अजर्वा करें अप्रोट करो सेट, हो एक पहु कर दूचिता कर अप्रवादान को फिर हैं भुट्टमार्वा कर दोचिता कि अप्रवा मैं उडाले खिलाद फिर जो इसम्र बारे वर्म आप से भ्रत कर्णाय कर zij पुकते विथा कि कर दcka अवेशी को Julia मेशने अव्यान आप ने भल Princess कि अपीं जहे वोड़ीए जि만 बिध ange की वोडनी इशांा कि उम एंकी इन मृश्यना-व जाह निप्लमाट ज citizenry यदर gör متे hopefully प्रेंड मेडनी पर लाड़ी नाल प्रमाल and the other aspect you have to know, you have to know about environment, about industry issues, about all these issues so you are in the middle of the society, so it will be important for you people to be more curious and be very professional because media practitioners require professionalism, require having a very good moral I mean, avoid all issues related to the corruption, so it will be important to remain a good journalist is to be aware, because to inform you have to be aware first, you have to be informed before informing the society so as I mentioned also, the media between the government and the grassroots people so you are considered as the watchdog, in some countries, in the Democratic Council, they consider media as the four powers after the executive, the executive, the judicial, and the media are considered the fourth branch of the democracy so I would like to encourage all of you to continue working, learning, and to be a more good journalist in the future I also would like to thank Mr. Marawan more about this event, because since I came last May it always invites me to participate in the event we are in the media, thank you Thank you, thank you You are ready, all of you Thank you, thank you very much, I am very happy to be here for the 12th edition of the Festival of Journalism I have to thank Mr. Dr. Marwa for his invitation and all of his team for the good organization I have also to greet all of the students who have been here with us I think we participate, Algeria participated today with the film Algeria from Sky I am happy for this and I hope that there will be other films, Algerian films, here in India and here in this nice institute and I hope that we will enhance our cooperation between India and Algeria in the film field, journalism and all of other fields Thank you very much What a grand opening of 12th Global Festival of Journalism NOIDA 2024 I am very happy, very excited, there is a lot of excitement, there is a lot of energy in the campus right now and I am very happy that we have become one of the most exclusive festivals of the world Today, this time, we have opened three documentary films from Chad, from Algeria and from Palestine and all the ambassadors were here to inaugurate the first session of the festival and there was a fantastic response from all corners of the world People are congratulating Marwa Studios and especially International Chamber of Media and Entertainment Industry for such an exclusive festival right now A minute back, we have also inaugurated the exhibition of photographs all designed and created by the students of AAFT School of Still Photography I think each and every picture is more than an event itself and I am surprised to see the quality of the work what students have done right now It has induced me to announce a coffee table book for these students who have presented these pictures in this exhibition What will be the theme in the three days of the event? from 20 different countries The most important thing is that we have also added food from almost 16 countries of the world which has become one of the major attractions of the festival this time Thank you I am senior journalist I am very happy to participate to participate to participate in this festival C'est ça non? I am big thanks to Dr Marwa And another day Je ne parle pas anglais Je parle français Hein? I speak French But I am very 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 glad I am very happy I am very successful And another day